शिक्षा विभाग डाल डाल तो शिक्षक चले पात पात। ऑनलाइन अटेंडेंस के मामले में शिक्षकों द्वारा फर्जीवाड़ा का हुआ खुलासा। नमस्कार और आदाब आप तमाम दर्शक बंधुओं को, मैं हूं एसके चौधरी। दोस्तों, बिहार की शिक्षा विभाग जहां शिक्षकों पर नकेल कसने के लिए, उनको लगातार विद्यालय में बनाए रखने के लिए, साथ ही साथ विद्यालय में बच्चों को गुणवत्तापूर्ण शिक्षा प्रदान करने के लिए एक से बढ़कर एक उपाय ढूंढ रही है, जिसके अंतर्गत शिक्षा विभाग द्वारा शिक्षकों द्वारा लगातार उपस्थित रहने के उद्देश्य को लेकर E-Shikshakosh app के माध्यम से अटेंडेंस बनाने की प्रक्रिया शुरू की गई है, जिसके क्रम में तमाम शिक्षकों को अपने ही मोबाइल से निर्धारित समय में विद्यालय में उपस्थित होना है और अपना तस्वीर भी अपलोड करना है। उसके बाद विद्यालय से जाते वक्त शाम चार बजकर तीस मिनट पर निश्चित रूप से विद्यालय से आउट होते हुए E-Shikshakosh app पर भी आउट हो जाना है। लेकिन इसको लेकर शिक्षकों द्वारा E-Shikshakosh app पर ही छेड़छाड़ किया जा रहा है और छेड़छाड़ का यह मामला सामने उभर कर आया है। इससे पहले कि आखिर किन शिक्षकों द्वारा E-Shikshakosh app पर छेड़छाड़ किया गया है और कैसा यह छेड़छाड़ किया गया है, इस पर हम विस्तार पूर्वक चर्चा करें। अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल SUSATYA VACHAN को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कृपया अभी सब्सक्राइब कर लेंगे। दोस्तों, आप सभी अवगत है कि वर्तमान एसीएस डॉक्टर एस सिद्धार्थ जहां अपनी नीतियों पर थोड़ा कठोर है तो थोड़ा सरल भी है, और इसी के अंतर्गत E-Shikshakosh app के माध्यम से शिक्षकों को ऑनलाइन अटेंडेंस बनाने की प्रक्रिया की शुरुआत की गई थी, जिसमें तमाम शिक्षकों को सुबह नौ बजे से पहले ही विद्यालय में उपस्थित होकर E-Shikshakosh app से अटेंडेंस बनाते हुए अपनी तस्वीर भी अपलोड करना था और साथ ही साथ विद्यालय के अंत में चार बजकर तीस मिनट पर शिक्षकों को विद्यालय से आउट होना था, जिसमें तस्वीर अपलोड करने की आवश्यकता नहीं थी। लेकिन शिक्षकों द्वारा उसमें भी छेड़छाड़ कर दिया गया है और जिसकी खबर शिक्षा विभाग के पास भी पहुंच गई है। दोस्तों, इसके अंतर्गत शिक्षकों द्वारा कई प्रकार की अनियमितताएं बरती गई है, जिसमें सर्वप्रथम ये अनियमितता सामने आई है कि शिक्षकों द्वारा विद्यालय में उपस्थित तो हुआ जाता है, शिक्षक विद्यालय में उपस्थित होते हैं, ऑनलाइन अटेंडेंस बनाते हैं, उसके बाद विद्यालय छोड़कर चले जाते हैं। साथ ही साथ विद्यालय छोड़ने के क्रम में अपना मोबाइल विद्यालय में ही छोड़ देते हैं और अन्य शिक्षकों द्वारा विद्यालय के अंत में विद्यालय से ऑनलाइन आउट हो जाया जाता है। दोस्तों, यह खबर उस रूप में पता चली कि जब उसी विद्यालय में कार्यरत अन्य शिक्षक द्वारा शिक्षा विभाग को इसकी जानकारी दी गई। जो शिक्षक समय से उपस्थित होते हैं, अटेंडेंस बनाते हैं और अंत समय में विद्यालय से आउट होते हैं, उन्हीं शिक्षकों में से एक शिक्षक के द्वारा किए जा रहे ऐसी अनियमितता का खुलासा किया गया है कि शिक्षक द्वारा ऐसी नीतियों का प्रयोग किया जा रहा है। दोस्तों, इसके संबंध में सिर्फ शिक्षक ही दोषी नहीं है।
उस विद्यालय में कार्यरत प्रधानाध्यापक भी दोषी है, जिन्हें इस पर कम से कम रोक लगाया जाना चाहिए था और ऐसे करने वाले शिक्षक को कम से कम मार्गदर्शन देना चाहिए था। ये तो एक मुद्दे हुए दोस्तों जिस पर शिक्षकों द्वारा अनियमितता बरती जा रही है। दूसरी अनियमितता बिहार के समस्तीपुर जिले के विद्यापति नगर प्रखंड से आई है, जहां कि शिक्षक विद्यालय में आते हैं, E-Shikshakosh app पर ऑनलाइन अपना अटेंडेंस बनाते हैं, उसके बाद अपनी घर की ओर प्रस्थान कर जाते हैं और उसी विद्यालय के अन्य शिक्षक को यह जिम्मेदारी दे देते हैं कि वो अपने खुद की मोबाइल से हमारे यूजर आईडी और पासवर्ड लॉगिन करते हुए E-Shikshakosh app पर टाइम आउट हो जाया जाएगा और इस तरह से वो शिक्षक शाम चार बजकर तीस मिनट पर टाइम आउट भी हो जाते हैं। दोस्तों, ऑनलाइन अटेंडेंस के मामले में यह अनियमितता शनिवार की बताई जाती है, जहां समस्तीपुर जिले के विद्यापति नगर प्रखंड अंतर्गत कुल 11 ऐसे शिक्षक थे जिन्होंने दूसरे मोबाइल से लॉगिन करते हुए टाइम आउट किया था। साथियों, आप सभी को हम बता दें कि जिस मोबाइल से ऑनलाइन अटेंडेंस बनाया जाता है उस मोबाइल का आईपी एड्रेस प्रखंड स्तर से लेकर जिला स्तर तक के कार्यालयों में उपलब्ध रहते हैं। यानी प्रखंड स्तर द्वारा भी देखा जा सकता है कि आखिर शिक्षक द्वारा प्रतिदिन किस मोबाइल से ऑनलाइन अटेंडेंस बनाया जा रहा है, साथ ही साथ किस मोबाइल से टाइम आउट हुआ जा रहा है और इसकी खबर भी प्रखंड स्तरीय शिक्षा विभाग द्वारा जारी किया गया। यानी प्रखंड स्तरीय शिक्षा विभाग निश्चित रूप से ऐसे करने वाले शिक्षकों को रंगे हाथों पकड़ लिया है और ऐसा करने वाले शिक्षकों की संख्या ग्यारह बताई गई है। हालांकि अभी राहत का पीरियड है और शिक्षा विभाग ने इसे ट्रायल के रूप में अगस्त माह तक लागू किया है, इसलिए वहां के प्रखंड शिक्षा पदाधिकारी द्वारा ऐसे करने वाले शिक्षकों को चेतावनी देते हुए क्षमा कर दिया गया है कि अगली बार से अगर ऐसी नीतियों का प्रयोग किया गया तो निश्चित रूप से उनके वेतन की कटौती की जाएगी। तो साथियों, इस तरह से कह दिया जाए तो शिक्षा विभाग डाल डाल तो शिक्षक पात पात चल रहे हैं, लेकिन लाख पात पात चलने के बाद भी शिक्षकों को राहत नहीं मिल पाएगी, क्योंकि जब तक मोबाइल के माध्यम से अटेंडेंस की यह प्रक्रिया है तभी तक शिक्षकों द्वारा इसमें छेड़छाड़ किया जा सकता है या फिर ऑनलाइन अटेंडेंस बनाने के बाद घर को वापस हुआ जा सकता है। लेकिन जिस दिन शिक्षा विभाग द्वारा विद्यालय में बायोमेट्रिक लागू कर दिया जाएगा उस दिन शिक्षकों को उसी बायोमेट्रिक प्रक्रिया के तहत ऑनलाइन अटेंडेंस बनाना पड़ेगा और चाहे दिन भर कहीं भी हो, निश्चित रूप से चार बजकर तीस मिनट पर विद्यालय में उपस्थित होना पड़ेगा, जिस वक्त प्रधानाध्यापक के सामने वो पकड़े जाएंगे और प्रधानाध्यापक द्वारा उन्हें अनुपस्थित करार दे दिया जाएगा। तो साथियों, निश्चित रूप से शिक्षकों को चाहिए कि कम से कम इस नीतियों का प्रयोग नहीं करें और ईमानदारी पूर्वक ऑनलाइन अटेंडेंस बनाए, क्योंकि एक शिक्षक या फिर दो शिक्षक द्वारा ऐसी नीतियों का प्रयोग करने से पूरा शिक्षक समाज ही शर्मसार होता है और शिक्षकों पर एक बहुत बड़ा सवाल खड़ा होता है। वहीं ऑनलाइन अटेंडेंस के संबंध में और भी बातें सामने आ रही है। शिक्षकों द्वारा ये भी बातें कही जा रही है कि आखिर छुट्टी का प्रावधान कैसे किया जाएगा। तो दोस्तों, ये भी खबर आ चुकी है कि 16 अगस्त से तमाम शिक्षकों को ऑनलाइन ही अपनी छुट्टी संबंधी आवेदन अपलोड करना होगा और उसके बाद ही वो छुट्टी में जा सकते हैं, अन्यथा किसी भी सूरत में छुट्टी का वो उपभोग नहीं कर सकते हैं। वहीं दोस्तों, शिक्षा विभाग द्वारा ये भी खबर जारी की गई है, सिर्फ और सिर्फ अगस्त 2024 तक ही तमाम शिक्षकों को राहत प्रदान की गई है और यह E-Shikshakosh app पर ट्रायल की प्रक्रिया जारी है। निश्चित रूप से 1 सितंबर 2024 से सभी शिक्षकों का वेतन भुगतान ऑनलाइन अटेंडेंस के आधार पर ही किया जाएगा। जिन शिक्षक द्वारा बार बार विलंब से ऑनलाइन अटेंडेंस बनाया जाएगा, वास्तव में ऐसे शिक्षकों को अनुपस्थित माना जाएगा और जिन शिक्षक द्वारा चार बजकर तीस मिनट से पहले विद्यालय से आउट हो जाया जाएगा, अनुपस्थित करार दिया जाएगा। तो निश्चित रूप से अभी से ही शिक्षकों को इसकी शुरुआत कर देनी चाहिए और हर संभव यह प्रयास करना चाहिए कि जो भी नीतियों का निर्धारण किया गया है उसे उसे ईमानदारी पूर्वक उसका पालन करे और शिक्षा जगत में शिक्षकों के नाम के ऊपर कोई कलंक नहीं लगने दे। तो दोस्तों, चलते चलते हम कह दें कि अगर शिक्षा विभाग द्वारा ऑनलाइन अटेंडेंस के मामले में शिक्षकों पर अगर शत प्रतिशत शिकंजा कसना है तो हर हाल में बायोमेट्रिक सिस्टम लागू करना होगा, अन्यथा शिक्षक द्वारा निश्चित रूप से इसमें अनियमितता बरती जाएगी। साथ ही साथ शिक्षा विभाग को कुछ राहत भी प्रदान करनी पड़ेगी। जैसे शिक्षक द्वारा बार बार अगर विलंब हुआ जाता है तो निश्चित रूप से उनके लिए एक सीएल की व्यवस्था करनी होगी। शिक्षकों के विद्यालय अवधि में अगर कोई इमरजेंसी कार्य हो जाता है, उनके बाल बच्चे या फिर माता पिता बीमार हो जाते हैं, तो इसके लिए भी शिक्षा विभाग द्वारा कुछ प्रावधान किया जाना चाहिए ताकि कठिन समय में शिक्षकों को राहत महसूस हो सके। वहीं दोस्तों, शिक्षकों द्वारा अगर अनियमितता बरती जा रही है तो निश्चित रूप से सामने यह खबर आ रही है कि इमरजेंसी के कारण ही शिक्षकों द्वारा विद्यालय छोड़कर घर वापस जाया जा रहा है। अगर उनके सामने कोई इमरजेंसी नहीं आती है तो निश्चित रूप से शिक्षक विद्यालय में बने रहते हैं। लेकिन संशय उस समय खड़ा हो गया जब समस्तीपुर जिले के एक ही प्रखंड विद्यापति नगर प्रखंड में कुल ग्यारह शिक्षकों द्वारा दूसरे मोबाइल के माध्यम से लॉगिन करते हुए टाइम आउट किया गया। ये तो एक प्रखंड की बात है, लेकिन ये बात सत्य है कि अगर सभी प्रखंडों की जांच की जाती है तो निश्चित रूप से कुछ शिक्षकों के मामले ऐसे सामने आएंगे, क्योंकि इमरजेंसी हर किसी के सामने आ सकता है और किसी भी समय आ सकता है। निश्चित रूप से शिक्षा विभाग को कुछ न कुछ राहत अवश्य प्रदान करना चाहिए। दोस्तों, ये थे आज के अहम खबर। आप सभी हमारे इस वीडियो को लाइक करते हुए तमाम दोस्तों के पास शेयर कीजिए और अब दीजिए अपने ही दोस्त एस के चौधरी को इजाज़त। जय हिंद, जय भारत।